Hello and welcome to knowledge source. So अब कोरोना वायरस जो पूरे वर्ल्ड में जिस तरीके से इम्पैक्ट हुआ इसका और जितने लोग को यहाँ पे मरे, इसके बाद हमें एक न्यू वायरस अगर देखो जहाँ पे पूरे वर्ल्ड पे एक बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और India में भी इसकी ओरिजिन अगर हमें देखने को मिल रही है Kerala में, और बहुत सारे केसेस वहाँ से रिपोर्ट हुए हैं। मैं बात कर रहा हूँ Zika virus के बारे में। सो, Kerala में Zika virus के बहुत सारे केसेस रिपोर्टिंग हुए हैं अभी लास्ट अगर टेन डेज़ में देखें, और ये एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है India के लिए। तो इस सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे Zika virus के बारे में, किस तरीके से इसकी ओरिजिन है, कितने नंबर ऑफ़ केसेस अभी India में रजिस्टर्ड हुए हैं और क्यों एक ये अगर बात करूँ मैं एक स्लीपिंग जाइंट है, कंसिडरिंग the fact that यहाँ पे जिस तरीके के इम्यूनिटी सिस्टम्स हमें इससे कोप अप करने के लिए नहीं है, और इसके अगर बात करूँ वैक्सीनेशन से अवेलेबिलिटी नहीं है, ये सब सारे इशूज़ पे हम आज डिस्कस करेंगे। So, but before starting this session, I would like to say you can join through our Telegram channel and the Facebook channel, and don't forget to subscribe our YouTube channel so that you can contribute in our effort towards this session. So अगर मैं बात करूँ Kerala से Zika virus के number of cases has been you know traced out, और ऐसा माना जा रहा है कि in last ten days more than thirteen cases of Zika virus has been reported in Kerala. और अगर मैं बात करूँ Kerala से ये फर्स्ट टाइम जो Zika virus की रिपोर्टिंग हुई है India में, अगर हम देखें 2017 में भी गुजरात के बहुत सारे ऐसे एरियाज से रिपोर्टिंग हुए थे Zika virus के, लेकिन Kerala के बारे में बात करूँ तो ये फर्स्ट टाइम Kerala से रिपोर्टिंग है। अगर मैं बात करूँ Zika virus जो कि ZIKV यानी कि जिक के नाम से भी जाना जाता है, और ये जो फर्स्ट इसकी ओरिजिन हुई थी Zikaforest Uganda में 1947 में इसकी ओरिजिन हुई थी, इसके लिए इसका नाम Zika virus रखा गया है। सो, अगर मैं बात करूँ Zika virus के बारे में तो देखिए Zika virus जो है वो ट्रांसमिट होता है एडिस एजिप्टी मॉस्किटो जो कि डेंगू जो भी फैलाता है वो उसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, यानी कि जो मच्छर जो डेंगू फैलाता है वही मच्छर जो है, अगर मैं बात करूँ जो है वही मॉस्किटोज जो होते हैं वो Zika virus के ट्रांसमिशंस में भी रोल प्ले करते हैं। अगर बात करूँ मैं सिम्टम्स के तो ये सिमिलर टू डेंगू होते हैं, जैसे कि फीवर, रैश, इसके बाद मसल्स पेन, जॉइंट पेन, इसके बाद हेडेक, इन सब सारे चीज़ों से इसमें होते हैं। और सिम्टम्स जो है वो अल्टीमेटली टू टू सेवन डेज़ में रिवील होते हैं, और इसके बाद पेशेंट को धीरे धीरे पता चलता है कि they have been infected from the Zika virus. और अगर मैं बात करूँ ये जो इन्फेक्शन है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी भी हो सकता है, infants who are born from the mother's womb they can also infected with the Zika virus if mother is also infected with the Zika virus. तो ये एक सम वरीसम सिचुएशन है। सो, अगर मैं बात करूँ ये एक increase risk of neurological complications create करता है, यानी कि अगर Zika virus किसी को हो जाए तो जो भी नर्व से रिलेटेड जो भी you know important अगर अभी आप बोलूँ ऐसे क्रिटिकल जो भी डिजीज़ हैं वो हो सकती हैं, जो कि एडल्ट्स और चिल्ड्रन दोनों में हो सकती हैं। ग्यूलिन बेरे एक सिंड्रोम है जो कि न्यूरो, अगर बात करूँ न्यूरोपैथी और अगर बात करूँ मिलिटिस जो होती है, इसमें ये कहीं ना कहीं भी कंट्रीब्यूट करता है, यानी कि जो कि रिलेटेड टू न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में हैं। तो ये ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट हमें कंपोनेंट्स देखने को मिल रहे हैं जो कि Zika virus ये कहीं ना कहीं हार्म करता है हमारे बॉडी को। सो, अगर मैं बात करूँ Zika virus, तो ये अगर कैसे you know सबसे पहले ट्रांसमिशन हो, हो जाता है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में। देखिए सबसे पहले तो mosquitoes is the most you know crucial role play करते हैं to transmit the Zika virus from one person to the other. इसके बाद mother of fetus during the pregnancy, यानी कि मदर को अगर Zika virus they have you know mother has been infected with the Zika virus, her baby will also be you know get infected one और ही और she will be born. तो ये एक इंपॉर्टेंट वरीसम सिचुएशन है। इसके बाद सेक्सुअल ट्रांसमिशन में भी ये you know कहीं ना कहीं ये ट्रांसमिट हो जाता है, यानी कि अगर पार्टनर के साथ आप you know sexual transmission या फिर सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में इंडल्ज होते हैं then also the Zika virus can be transmitted. और जैसा मैंने आपको बताया सिम्टम्स के जैसे कि फीवर होते हैं और इसके बाद कंजक्टिव्स होते हैं जैसे कि रेड आइज होना, इसके बाद muscle pain, rash, headache, joint pain, ये सब कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैं। अगर बात करूँ मैं कि किस तरीके से इसको प्रोटेक्ट किया जाता है, तो सबसे पहले तो आप अवॉइड कर रहे हैं मॉस्किटो बाइट्स है, जो कि बहुत ही एक you know आप कितने किस तरीके से अवॉइड करेंगे ये it's ultimately up to you. लेकिन अगर आप देखें इसमें जैसे कि आप सराउंडिंग्स अपने क्लीन कर सकते हैं, इसके बाद मॉस्किटोज़ की जो अगर बात करूँ ब्रीडिंग एरियाज है उसको आप टाइम टू टाइम देख के वहाँ से साफ़ रखने की कोशिश करें, ये कुछ ऐसे you know important steps आप उठा सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं किस तरीके से ये इन्फेक्ट होता है during the pregnancy of you know and the child who is born they also get infected with the Zika virus. देखिए जो pregnant mother can infected if you know pregnant mother is infected with the Zika virus, there is more possibility और I would say approximately it is hundred percent that the baby will also get infected with the Zika virus. इसमें क्या होता है कि जो स्टेम सेल्स होते हैं विद जो those who are you know in the formations during the in the womb of the baby, ये they they also get infected. और इसमें क्या होता है कि Zika virus जो है ये एक रेप्टिकुलेट्स करता है दोज दोज स्टेम सेल्स और those cells who are infected with the Zika virus. और इसमें अगर हम बात करें कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स जो जिससे पता चलता है कि जी you know a person has been infected with the Zika virus is the first is neurological abnormalities, यानी कि जो भी you know nerve से रिलेटेड जो भी आपको डिसऑर्डर्स देखने को मिलेंगे, फेशियल डिस्टॉर्शन यानी कि फेस जो है आपका एक नॉर्मल शेप में नहीं रहेगा। इसके बाद ड्वार्फिज्म होता है यानी कि आप शायद आपकी कद ना बढ़ पाए। इसके बाद डिलेड मोटर फंक्शन यानी कि जो भी न्यूरोलॉजिकल एक्टिविटीज़ हैं वो कहीं ना कहीं हैम्परिंग होने लगती है। ये कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करूँ जहाँ पे बॉडीज़ की ये कहीं ना कहीं जिस तरीके से हार्म पहुँचाता है। अगर हम बात करें India में किस तरीके से या फिर ऑल ओवर India में जो Zika virus के ट्रांसमिशन है कौन कौन से ऐसे मेजर कंट्रीज हैं, तो बेसिकली आपको देखिए सेंट्रल एशिया हो गया, सॉरी सेंट्रल अमेरिका हो गया और साउथ अमेरिका, और अगर हम बात करें नॉर्थ अमेरिका में ये कुछ ही इंपैक्टेड है जिसमें कि मैक्सिको है। और ये मेजोरिटी ऑफ अगर हम देखें कंट्रीज़ तो यहाँ पे सेंट्रल अमेरिका हो गया और साउथ अमेरिका में ब्राज़ील हो गया, अर्जेंटीना हो गया, और जो भी नॉर्थ साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं ये सब भी कंट्रीज़ यहाँ पे इम्पैक्टेड हैं Zika virus से, और ये एक बहुत ही लीथल तरीके से यहाँ पे इन सब एरियाज़ में फैला हुआ है। India की अगर बात करें, यहाँ पे Zika virus एक बहुत ही you know sleeping giant है, जैसा मैंने आपको पहले बताया, और जिस तरीके से इसकी इन्फेक्शन हो रही है और जिस तरीके से अभी इम्यूनिटी है जो अगर देखें डिफरेंट पॉपुलेशंस की, वो इतने तरीके से इसको कोप अप नहीं कर सकती है, ये एक वरीसम सिचुएशन है India के लिए। और अगर हम देखें जिस तरीके से air travel after the post pandemic of the corona virus has started, और इसमें अगर देखें जो कि लास्ट अगर एक एक डिकेड में जिस तरीके से जो एयर बबल हमारा या you know air travel increase हुआ है, इस तरीके से ये कंट्रीब्यूट कर सकता है for the transmission of the Zika virus. इसके बाद क्लाइमेट चेंज जिस तरीके से हो रही है, जहाँ पे कि हमें रिसेंट एविडेंसेस इंडिकेट कर रहे हैं कि जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं अगर पास्ट सेवरल डिकेड्स में हम देखें तो वहाँ पे वेक्टर बॉर्न डिजीज़ के you know transmission में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, और जिसके चलते ये हमें you know different scientist का ये मानना है कि जो भी इस you know अगर वेक्टर बॉर्न डिजीज़ यानी कि Zika virus हो गया, डेंगू हो गया, ये कहीं ना कहीं is you know increasing at an alarming rate, which is the indication that climate change is happening very fast in our country and in around the world. इसके बाद Zika virus इसलिए भी एक रियल थ्रेट है India के लिए क्योंकि जो करेंटली अगर हम देखें नो स्पेसिफिक antiviral agent जो है जो कि Zika इन्फेक्शन को ट्रीट कर सके, या फिर जो Zika vaccine जो है वो सेवरल ईयर्स तक ले सकते हैं इसके वैक्सीन्स के मैन्युफैक्चरिंग में, और ये भी एक वरीसम सिचुएशन है और India के लिए भी ये एक you know threat है जो कि India को इससे कोप अप करना पड़ेगा। So I really hope you guys have understood this whole concept about the Zika virus and the you know the threat that is looming large on India. So that's it for today. Thank you as always for joining.